फिल्म की शुरुवात हुई फ्यूचर इन्हीं काफी आगे के टाइम से जहां आमें दिखाया गया कि एक कंप्री में कुछ एंड्रोइट्स यानि इनसान जिसे दिखने वाले रोबोर्ट्स बनाई जिने सिम्यूलन्स कहा जाता है जो इस मूवी का नाम भी है इन सिम्यूलन्स रोबोर्ट्स को चार असूल दिये जाते जो इन्हें हमेशा हर हाल में मानने पड़ते पहला असूल था कि ये किसी भी इनसान को मान नहीं सकते दूसरा कि वो खुद को अपग्रेट नहीं कर सकते यानि कुद में तबदिलियां करके और अच्छा नहीं बना सकते तीसरा ये गवर्मेंट का कोई भी असूल नहीं तोड़ सकते हर हाल में मानना है जो था और सबसे एहम असूल कि इने हर हाल में इनसान की बात माननी है क्योंकि इने द्रैसल इनसानों की मदद के लिए ही बनाया गया था इस तरह डिजाइन किया गया था कि वो इनसान का हर काम करें इसके बाद हमें कपल को देखते हैं जो दोनों हिस्बिन वाइफ थे इनमें हिस्बिन का नाम इवान था इनोंने भी अपने घर में एक बोड़ी सिम्योलन ट्रकी हुई थी जो इनके सारे काम किया करती थी क्योंकि इवान को पियानो बजाने का बोग शोक था इसे उनकी जान तो बच गई पर इवान को काफी चोट आई हर रोज इस सपने की बज़े से इवान घबरा कर उठ जाया करता था वो सूचता है कि ऐसा तो कभी हुआ ही नहीं तो फिर क्यों ये सपना मुझे बार बार बर बरेशान कह रहा है इस बारे में उसने कई बार अपनी वाइफ को भी बताने की कोशिश की जिस पर वो हमेशा एक ही बात करती थी कि ये बस तुम्हारा सपना है और कुछ नहीं इत्फाक से तुम्हें हर रोज ऐसे सपने आती होंगी क्योंकि असल में तो ऐसा कुछ नहीं हुआ उसकी बातों से लगता था कि वो कुछ चुपा रही है क्योंकि ज़्यदा तर वो इस बात को नजर अंताजी करती थी वो हमेशा इवान से अलग कमरे में रहती थी जा इवान का जाना मना था अब हम रोबर्ट कंपने की पुलिस को देखती है जिनका काम इन रोबोट्स पर नजर रखना था कि ये ठीक से कान कर रहे हैं या नहीं अगर कोई गड़बर है तो उन्हें फोरन पकड़कर बेंड कर दिया जाए या एक टिटक्टिव को एक सिम्यूलेंट जिसका नाम एसमी था उसे डूरने का कान मिला था जब पिछले तीन साल से तो बन थी लेकिन अब अचानक उसके सिग्नल्स एक्टिव हो गई हैं चल पड़ें जिस वज़ें से वो भाग गई और अब उसका कोई अता पता नहीं है अब तभी टिटक्टिव को पता चला कि एसमी एक किराय के घर पर रह रही है तो वो जल्दी से उसे पकड़ने के लिए चला गया ये उसके घर के बाहर कड़ा हो गया एसमी जैसे बाहर आये इसने उस पर गण तान दी पकड़ने के लिए पर वो इतने ताकदवर थी कि उसने पहले गण को अपने सामने से हटाया पिर डिटक्टिव को मुक्का मार कर नीची गिरा दिया फिर दुबारा गिरेबान से पकड़ कर उसे उठाया और इस बार तो सिडियों से ही नीची फैंक दिया जो करने की बाद वो यहां से भागने लगी अब यह ज़स काफी अजीब थी अचानक सभी सिम्यूलेंट रोबोट्स एकदम जैसे जाम हो गई यानि के रुख गई डिटक्टिव जब आगे बढ़ा तो उसे इसी रुखी हुई हालत में एसमी दिख चाती है जो बाइक लेकर बस भागने ही वाली थी पर शूर्ट से रुख गई और अब डिटक्टिव उसके गले में एक कॉलर डिवाइस लगा कर पकड़ लेता है फिर वो एसमी को अपनी आफिस चोड़कर दुबारा से उसके घर में आया च्छान बिंग करने के लिए अभी वो तलाशी ले ही रहा था कि तबिया एक लड़का आया जो एक साइंटिस भी था और हैकर भी यहां वो अपना नाम केसी बताता है और कहने लगा कि मैं एसमी का पड़ोसी हूँ वो और मैं काफी अच्छे दोस्त हैं और आप को ने और यहां क्या कर रही है एसमी काहा है जिस पर डिटक्टिव जवाब देता है कि जानते हो जिसके साथ तुम इतने वक्त से रह रह रही थी वो कोई आम लड़की नहीं है बलके एक सिम्यूलेंट एक रोबोट थी जो जानकर केसी को काफी हैरानी हुई खर जब वह वहाँ से गया तो डिटक्टिव को और चानबीन करने पर वहाँ एक डाइरी एक मशलियों वाला टैंक और एक किताब मिली जो दिटक्टिव काफी हिरान रह गया सोच भी पड़ गया क्योंकि अभी तक किसी भी रोबोट को ऐसे डिजाइन नहीं किया गया था कि उसके अंदर इनसान जैसे फीलिंग्स जिस बात हूँ जो अपने पास इस तरह की चीज़ें रखे जैसे इनसान रखते हैं इसके बाद वो वापिस अपनी आफिस आया जहां पर एसमी को टेबल पर लेटाया गया था और अब उसकी अंदर से रोबोट वाली चिप निकाल दी गई थी दिमाग को चेक करने पर इनने केसी की यादे में मिलती हैं जिससे ये समझ गई कि इसका मतलब कि एसमी और केसी एक दूसरे को पस्यान करते थी अभी जिस बहुत हैरान कुन थी क्योंकि अभी तक किसी पर रोबोट में इनसान जैसे फीलिंग्स नहीं थी और इनने उस इनसान को डूरना था जिसने एसमी के सिस्टम को हैग करके यानि उसे अपनी कंट्रोल में करके उसे पूरा बदल के रग दिया मजीद जानकारी हासिल करने के लिए डिटेक्टिव वापिस आया केसी को पकड़ने के लिए लेकिन वो पहले घर छोड़ कर यहां से जा जुका था इसलिए डिटेक्टिव और चानबिन करने के लिए एसमी के घर आया जहां अब उसे एक और किताब मिली जो काफी पुरानी थी एसमे ने खरीदी थी और अब वो उस दुकान पर जाता है जहां से किताब ले गई थी वो दुकान दर से बुश्टश करी रहा था कि तब ही यहां केसी आया उसे पकरने के लिए डिटेक्टिव फोरण भागा लेकिन केसी पहले इवाँ से भाग गया उधर इवान की वाइफ पॉल में नहा रही थी लेकिन वो थोड़े परेशान दिख रही थी उसे नॉर्मल करने के लिए जैसे इवान उसके पास आने लगा तो उसकी वाइफ ने दूर हटा दिया यह कहती है कि बस बहुत हुआ टाइम आ गया है सब सच बताने का जो केकर वो उसे अपने उसी कमरे में लेकर आई जहां पहले इवान का आना मना था यहां उसकी वाइफ जैसे ही सिमुलेंट रोबोट था बिल्कुल उसकी वाइफ जैसे इसलिए था क्योंकि वो उसकी वाइफ का क्लोन डुप्लिकेट था तो अब यहां सचाय सामने आती है कि इवान खुद भी कोई इनसान नहीं बलके एक सिमुलेंट है उसकी वाइफ ये सच चाहिए उसे दिखाती है वो उसके सीने के जिल्द को हटा कर वहाँ लगी चिप दिखाती है जो देखकर इवान काफी हिरान परिशान रहे गया डेती हुए कीता है कि नहीं ये जोट है, मुम्किन नहीं है मैं कोई रोबोट नहीं, बलके इनसान हूँ इस पर उसकी वाइफ कहती है कि नहीं तुम सच में एक रोबोट हो, मेरी हिस्बेंट जैसा क्लोन हो दरासल जो बार बार तुम्हें एक्सिडेंट के सपने आती थे वो सच थे क्यूकि मेरा और मेरी हिस्बेंट का सच में एक्सिडेंट हुआ था जिसमें वो मारे गे जिसकी बार मैंने कंपने में जाकर अपने इस्बेंट का क्लोन naireप बनवा लिया था क्यूकि उस हाथसे से पहने जब कंपने ने इसलिए चुपाती थी ताकि तुम इन चीजों से दूर हो पर मैं ये बार दिल मे रहकर जी नहीं पा रहे थी इसलिए मने तुम्हें सब कुछ सच बता दिया पर ये सारी बाते माने से वो इनकार कर देता है कि नहीं मिन तुमसे प्यार करता हूँ मुझे बस तुम्हारे साथ रहना है ना किसी और के साथ ना तुम्हारे क्लोन के साथ किसी के साथ भी नहीं जो बाते सुनकर उसकी वाइफ को अजीब लगा इसलिए वो इवान को पहाने से सुला कर उसका सिस्टम बेंड कर देती है तोड़ी दिर बाद यहां केसी आया जो खुद को उस रोबोट कमपनी का वरकर बताता है जिसका काम रोबोट को चेक करके होने वली खराबियों को ठीक करना है यहां इवान की वाइफ कहती है कि इसमें इनसानों जैसे फिलिंग्स आ रही है और बार-बार इसे एकसिडेंट वाले सपने आते हैं आखिर कैसी यह यह मेरी हस्बन की यादें दीख पा रहा है जिस पर कैसी इवान की कलोन को चेक करके बताता है क्योंकि आपकी हजबन की यादें इसके रिमाग में डाल दी गए थी इसलिए ये बार-बार उनकी यादों को देख पा रहा है बार-बार आपसे प्यार करने आपके साथ रहने की जिद इसलिए कर रहा है क्योंकि इसके अंदर आपके हिस्बन वाले ही फीलिंग्स है इवान की वाइफ कहती है पर अब मुझे एक सीमूलन्ट की साथ नहीं रहना इसलिए तूमें से पूरी तरह से बंड करके खत्म कर दो जिस पर कीसी उसी मश्वरा देता है कि बजाए इसे पूरी तरह से बंड करने की इसी एक खास एरिया में बीच दो जिसकी बारे में मैं जानता हूँ, जो कहे कर वो एरिया का कार्ड देता है, बताता है कि वहाँ और भी कही सारे सिम्यूलेंट से हैं, तो वहाँ जाकर ये अराम से अपनी जिनके को जार लेगा, खत्म होने से बच जाएगा, ये बात सुनकर इवान की वाइफ जिस पाती होग वो बता दीता है कि केसी आप ये कंपनी में वर्कर हैं, अब केसी नाम का कोई वर्कर नहीं था, इसलिए मैनेजर को कुछ समझ नहीं आती, लेकिन जब डिटेक्टी उसे अपना बनाया हुआ, केसी का स्केश दिखाता है तो मैनेजर पे चाल लेती है, बतानी लगी, ये के इमोशन्स नहीं, पर फिर भी इंता ख्याल करना चाहीं, इनसान इन्हें सिर्फ अपने नोकरों की नजर से देखती हैं, थोड़ी बहुत थक उनने भी मिलने चाहीं, उधर इवान की वाइव उसे उस एरिया में लेकर आती है, जहांपर बागी सिम्यूलेंट्स भी रहती ह और उसे ही एक कमरे में छोड़कर अलविता केकर यहां से चली चाहती है, थोड़ी दिर बाद यहां केसी आया, जो इवान को बतानी लगा कि मैं जानता हूँ, तुम्हारी वाइव तुम्हें पूरी तरह से बंद करवाना चाहती थी, पर मैंने यह उसी मश्वरा दिया, कि और तुम्हें यहां लेकर आ जाए, और अब अगर तुम्हारी वाइव से तुम्हें दुबारा मिल जाओ, वापीस आई, तुम्हें मेरा साथ देना होगा, मेरे साथ चलना होगा, और देटक्टिव को क्योंकि कैसी को पकड़ना था, इसलिए उसकी गाड़े की लोकेशन यहां इस वक्त वो कहा है, उसे हैड कर लेता है, लेकिन क्योंकि उसका अकाउंट नहीं बना हुआ था, तो लोकेशन का उसे पता नहीं जल पाता, फिर वो एसमी को ही दुबारा से होश में लाकर केसी की बारे में पूछने लगा, वो सुन तो रही थी, लेकिन पर सर नीच करके खड़ी थी, केसी की बारे में कुछ नहीं बताती, इवान के क्लोन को अभी भी एकिन नहीं आ रहा था, कि मैं एक सिम्यूलन्ट हूँ, इसलिए वो उस जगा पर गया, जहां असल इवान का एक्सिडेंट हुआ था, यहां आकर उसे एहसास हुआ, कि यह तो वही जगा जो बार-बार मेरे सपने में आती थी, तो वो समझ किया, कि सच में मैं एक क्लोन ही हूँ, वो सिधा केसी के पास गया, केसी उसे कहने लगा, कि मैं तुम्हें बिलकुल इनसान जैसा बना दूगा, जिस पर वो मान गया, जहां केसी उसका ऑपरेशन करने लगा, वो उसके सी केसी की लोकेशन ट्रेस कह रहा था, तो आखिर अब उसे इस क्लिप की लोकेशन मिल ही चाती है, यहां लगे कैमरा में जब उसने इवान को देखा, तो वो उसकी मालिक इन्हें इवान की वाइब से भी राप्ता करने की कोशिश करता है, ताकि किसी तरह वो केसी तक पहुन की लोकेशन को ट्रेस कह लिया था, जहां वो अपने साथियों के साथ आ गया, जो जगा एक वेन थी, जहां इस वक्त एसमी के क्लोन रह रह रही थी, वो जैसी ने देखती है, फोरण यहां से बाग जाती है, लेकिन डेक्टिव अपने उसी खास गन से शूट करकी, उसे वही रोग देता है, यह उसे पकड़कर अपने आफिस में लाएं, लेकिन इन्हें पता चला, यह हम इस लगा, थोड़ी दिर में वो पूरी तरह तबाह हो जाती है, अब क्यूंकि इवान की वाइफ की पास डेक्टिव की कॉल आई थी, इसलिए वो इवान से मिलने के लिए उस एरिया में आई, जो इस वक्त बाहर कहीं से आ रहा था, उसे इतना बदला हुआ देकर, वो काफी ह लगा, तो वो उसे रोकर वाह से चली जाती है, लेकिन शान को इवान तुबारा से उससे मिलने के लिए गर गया, जहां उसकी वाइफ अपने दोस्त के साथ थी, उसे किसी और के साथ देकर इवान को जलन हुई, वो अपनी वाइफ से इस बान में बात करता है, तो उनकी ब उन्हें पकड़ने के लिए निकल पड़ा, लेकिन आफिस में ऐसमें जो ये सारी बाते सुन रही थी, वो फूरन केसी को कॉल करके इस बारे में बता देती है, कि तुम्हें पकड़ने के लिए डिटेक्टिव आ रहा है, तो निकलो वहां से, ये चांदर कैसे जल्दी से इ टेक्टिव यहां आया, तो उसकी हाथ कुछ न लगा, वो मायूस होकर वापिस अपनी आफिस आया, एसमें से पूश्टाश करने लगता है, तब वो बता देती है कि मैं किसी से प्यार करती हूँ, इसलिए तुमारी वहां से जाने से पहले ही, मैंने उसे बता दिया, तब पने जान बचा कर वहां से भाग गया, यह सुनकर डेक्टिव को बहुत गुसाया, इसलिए वो एसमे को खूब पीटने लगता है, साथ ही उसे मुकमल बंद करने का हुकम देता है, जिब उसका ये प्रोसर्श शुरू किया गया, तो एसमे तरपने लगी, जो देकर लेकिन उसने कुद को नॉर्मल रखा, ये सोच कर कि ये कोई इनसान नहीं है, बलकि रोबोट है, अब इवान की वाइफ एक बार पिर उन्हें पकड़वाने के लिए डिटक्टिव को बता देती है, कि वो दोनों फार्म हाउस गए हैं, इसलिए अब वो भी फार्म हाउस क लेकिन अगली सुबा जब केसी बाहर आया, तो वहान डिटक्टिव भी आ जुका था, जो उसे गन पॉइंट पर ले लेता है, उसे रोकने के लिए केसी आगे बड़ा, दुनों की हता पाई होई, जिस बेच डिटक्टिव को गोली लग जाती है, या केसी भी जखमी हो गय तो वहां से खून की बजाई सफीज रंग का लिकुट निकल रहा था, जिससे हम समझ पाई केसी भी असल में एक सिम्योलेंट है, उसे डिटक्टिव पर बहुत गुसाया, तो वह उसे उठा कर दोर किरा देता है, डिटक्टिव को तो पहले एक गोली लगी थी, जहां अव और इस तरह से रोबोट अजाद हो गए, इवान केसी को कहता है कि मैं नहीं चाहता, तुम खत्म हो, मैं तुमें ठीक करना चाहता हूं, जिस पर केसी कहता है कि कोई बात नहीं, आप अगर मैं खत्म में हो जाओं, तो कोई मसला नहीं, क्योंकि मेरा मिशन बस इस वारिस को पहला पर असुरें को करत्म करना था जो आज मैंने कर भी दिया, जी ऐसे मैं मरूँगा, यहां मैरा मालिक असले केसी आ जाएगा, जिस से यहां हम जान पर किस साॉरा प्लैन असले केसी का था, जिसने अपना ये क्लोट केसी बनाकर उससे ये काम कर भाया, और वही उस सब्सक्राइब करेंρά कि ऊप argu किसा कुषे न ऊतर्शा स्ट कूर्षे चृतं कांट दूर्धों केसी अज है वान पूरा के पास आया उसी आक्री बार मनाने के लिए। यह समय पूल में थी। लेकिन एक पर फिर सुप शुपिर असटला और गुस्पट सब ऐसे अ इनकार करता तो इवान वहां जाकर उसे अक्टिवेट आउन कर दीता है ताकि अब की बात वो उसके सारे जिन्दी को जार सके अब एक जगा इन सारे रोबोट्स की बोली लग रही थी जिन में एसमी भी शामिल थी जिसके सारी यादश्ट मिटा दी गए थी काफी महंगे दामों केसी उसे एक आदमी के ज़रे खरेद लेता है वो जैसे गाड़े में आकर बैठी वहां केसी भी था जो उसी देख कर बहुत कुश हो जाता है क्योंकि अब वो एसमी के साथ जिन्दी गुजारने वाला था हलांके बेशक उसकी आदश मिटा दी गए थी दोनों वहां से निकल गए अपनी नई जिन्दी के शुरुआत करने के लिए और इसे के साथ इस मुवी की कहाने इदर ही खत्म जाते है